हलो दोस्तो नमेश्कार चीज़ों को यापे कवर करना स्टार्ट कर देते हैं तो सबसे पहले तो निफ्टी येस निफ्टी के अगर हम लोग बात करें हरे निशान में देखने को ही मिल गया इब दम दस पॉइंट सिर्फ केवल ऊपर ठीके बीच में निफ्टी ने काफी अच्छा परफॉर्मंस या पर दिखा है तो मदब ठीक है पहले फ्लाट ही चल रहा था बोरिंग टाइप बे ब्यान इबदम जबरदस तीजी आई एंड उसके बाद इबदम से अच्छा नक्स से हम लों को कुछी चंद आदे घंटे के करीब करीब बाजार में अच्छी खासी गिरावट देखने को म पर वैसे तो पहले से ही इंडेक्स को उपर जाने के लिए नहीं दे रहा था आप देख सकते हो गैप डाउन देखने को मिला एंड उसी रेंज में चल रहा था एंड उसके बाद HDFC बैंक में तो इबदम ही जोरदार गिरावट आई सो HDFC बैंक इस प्रकार से जब भी गिरता आपको पता ही है फिर हो बैंक Nifty को भी ले डुबेगा आप यहापे देखी सकते हो किस तरीक से बैंक Nifty को नीचे ट्रिगर कर लिया फिर financial services को भी यह नीचे यहापे ट्रिगर करेगा और उसी की साथ-साथ जो बाकी के भी अच्छ आप जोड़ कर देख ले तो ultimately conclusion हम लोग का जो निफ्टी अच्छा या पर उपर जा रहा था ऐसा लग रहा था अच्छा करेगा बट आखरी आदे गंडे में इसी चीज़ के चलते नीच आते वह देखने को मुले है not a big deal यह चीज़े market में recurring mode के हिसाब से आपे हमेशा चलती next अगर हम लोग आपे बात करेंगे दोस्तों तो यहापे alkyl amines yes alkyl amines के अगर हम लोग बात करेंगे तो आज के दिन काफी अच्छा performance देखने को मुले है साड़े 6% की तेज़ी रहे कि alkyl amines कोई खराब company नी है वो as usual जो चीज़े हम लोग देखने को मिल जाते कौनशी stage 1 फिर 2 अच्छा लगेगा तेज़ी के चलते अगर blindly कोई खरीदेगा फिर नीच आएगा तो उनको तकलीफ होगी ठीक है अगर किसी ने यहापे खरीदा भ रहे है तो इस चीज़े होती है हर किसी स्टॉक में मैं इसके पहले भी आपको बोल चुका हो अगर आप लंबी आउदी में किसी शेर में रहने का विचार कर रहे हो तो आपको हमेशा यस जो पाच चक्र होते है उससे आपको घुजर नहीं पड़ेगा फ्लैट रहेगा ते जाउस भी काफी अच्छे देखने को जाए है मिड़ साइस की कंपनी बॉस तो इतना तो चीज़े हम लों को देखने को मिलेगा ही 13-14,000 करोड का मार्केट के पहे और जिस सेग्मेंट में आपे फिलाल काम करते है आपको पता ही उसमें आम लों को गिरावाठी देखने को आपे मिल रहे चाहिए फिर केमिकल की बात करें फार्मा की बात करें तो यह दिक्कते होती है प्रमटर के ओल्डिंग 71% है और बागी पब्लिक के पास रहता है इंस्टुटिशनल इन्टर जाद हम लों को इस कंपनी में देखने को नहीं मिलते है अगर आप मेरे पूराने बढ़ते भी देखने को मिल रहा है इस सिगारे टेबैक को निकोटिन की अगर हम लोग बात करें तो अच्छा कासा बिजनेस अगर आईटीस अपना फेला देता है तो ग्रोथ यहाप आ सकते है बिकाज इंडिया में अगर हम लोग बात करें तो पूरा मोनोपॉली यहाप लेकर चल चुका है आई टीस अगर हम लोग बात करें तो ग्रोथ इसमें कंपरेटीवली लो रहती है ठीक है इसका तो अभी जो नेख्स्ट पडाओ जो है वो वही करके आगे नहीं बढ़ेगा तब तक ITC हम यहां पर कह सकते कि इसका इस्ट्री भी वैसे ही है जब यह अटक जाता है तो काफी लंबे समय तक अटक जाता है ठीके प्रमोटर के पास भी यहां पर शेर्स है नहीं पूरे पूरे पब्लिक में हम लोगों को शेर्स देखने को आ है था बोनस का रिशो था दो के बदले एक शेर यहां पर मिलेगा ट्रेडर लोगों को यह रिशो कभी-कभी अच्छा नहीं लगता है और वही चीज़ देखने को मिली पॉने 3% की गराट हाला कि बोनस अनौन्स होने से पहले ही फ्राइडे की दिन ही स्टॉक ने अपर सरक हो, 3-4 हो, उसे कोई फरक नहीं पड़ता है, फंडामेंटली कमपनी मजबूत होनी चाहिए जिसके चलते कमपनी को नए-ने ओर्डर यहां पर मिलते रहेंगे, और उस पाथ पे KPI ग्रीन एनरजी का परफॉरम से बदम धाकड देखने को मिल रहा है, इसलिए इस कमपनी में पाच साल में 3000% से भी जादा की रेटन से आपर दिये है, नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे दो तो पारस डिफेंस और स्पेस टेकनोजी, ये भी कमपनी आज की दिन 5% यहां पर भागा है, देखें, एक कमपनी खराब नहीं, इस कमपनी में हुआ क्या था, IPO का बारिश जब को रेड़ी है ना, लोग रेड़ी ते खरीदने के लिए, ठीके, इवन दो 10,000 पे भी बेचोगे ना, तो भी लोग रेड़ी ते खरीदने के लिए, बस, लिस्टिंग गेंस है मतलब था, और जिनको लिस्टिंग गें नहीं मिलता था, वो ओपन मार्केट पे खरीदे थे इसलिए आप इन कंपनिस का अगर आप चार्ट पटन भी चेक करोगे, तो यह देखे, कि ओपन ही कहा पे हुआ, पहले IPO लोवर लिवल पे था, उसके बाद ओपनिंग ही होई 492 पे, मतलब अगर मैं रफली पकड़ लू, और उसके बाद स्टॉक देखी, कहा से कहा चला गय अगर उसके बाद देखी, स्टॉक तो खराब है नहीं, टाटा टेक में जो बात में ने बोली है, वही पारस में भी कहना चूँगा, यह कंपनिया खराब नहीं है, बटा, खर एक चीज का एक दाम होता है, तो इतना अगर आप उसको उपर लेकर जाओगे, ना तो कंपनि क का उतना प्रॉफिट बढ़ा है, उतना रेवेन्यू प्रॉफिट होना चाहिए ना, वरना कंपनि का अनने से लिए पी इब्दम शूट अप हो जाएगा, फिर आज ने तो कल तो ऐसा गिरना ही गिरना है, तो गिरना मतलब वो कंपनी कोई ऐसी चिंदी या रदी कंपनी न आने चाहिए, तो कंपनी तो यहाँ पर बुरी नहीं है, बाकी सारी चीज़े आपर अच्छी तरह के चलते देखने को मिल रहा है, डिफेंस में भी सरकार का अच्छा युगदान देखने को मिल रहा है, नेक्स बात करेंगे अशोक लेलेंड, अगर देखा गे तो इंफ्र इब्दम ही, बूटल तरीके से गरते वे देखने को यहाँ पर मिला था, ठीके कितने सारे लोगों ने लॉस में भी बेच दिया, तबी भी का था, कि यह कोई लॉस में बेचने वाली कंपनिया नहीं है, गिरावट is equal to exit, आपको हर एक स्टॉक से ऑपरेटर्स निकाल नहीं, थोड़ी ना हम लोग सेलिब्रेट करेंगे वाँ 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 क्या मस्त गिर रहा है करके, नहीं, बुरा दखता है बट हर एक स्टॉक गिर रहा था तबी, क्योंकि वह पॉलिस यह वैसे थी सरकार की लोडिंग कैपेसिटी के साथ शुरुआत हुई थे, आप चाओ रूल्स बदल गे, और अटो सेक्टर लोवर साइकल में स्टार्ट हो गया और कोविड का तड़का लग गया, मतलब जितना बुरा होना था, इतना बुरा हो गया कि 40 रुपे का टार्गेट बताय था अशुक लेंड का, और आइगेस उसी के आसपस भी पहुचा था, ठीके अब भी फिलाल ठीक ठीक टाक कर रहा है, विकास ब्रोकर भी इसके टार्गेट अपसाइड पे हमनों को रिवाइस करते हुए देखने हैं, यह चीज़े चलती रहती है, और आपको इंफरा की स्टोरी इंडिया की अच्छी लगती है, और वहाँ पे अगर आपको पता ही है सीमेंट स्टील से रिलेटेड काम करने वाली कंपनी है, तो हेवी वेकल्स में भी अगर हम लोग बात करें, तो यहाँ पे अशोक लिलन्ड का भी ट्रक सेग्मेंट में काफी अच्छा परफरम समनों को देखने हैं, तो उस डिरेक्शन में अगर आपको कोई स्टॉक चाहि आप समझ चुके होंगे, फोर्स देखा गे, तो इतना कुछ खास अभी तक ता परफरम से नों ने दिया नहीं है, नेक्स बात करेंगे मदरसन इंटरनेशनल तो चलिए, धिमे-धिमे करके अभी यह 100 के उपर क्लोजिंग देते वे देखने को मिल रहा है, यह कंपनी बुर इसका मार्केट शेर है, यह अपर गाता है, आपके मर्जिय को मिल रहा है, प्रायवेट प्लियर यह औनलाइन जाते वे देखने को एंटरनेशनल थे, यह कंपने बुर। अलग अलग टाइप के पॉलिस या इंट्रोडीज या आपे करने वाले है अगर ऐसी कुछ चीज़े होंगी तो डेफिनिटली LSE में हमनों को कमबैक होते वे ज़रूर देखने का आपे मिल सकता है फिलाल आप यहापे देख सकते पसेंट लास्टाइम जब यहापे OFS लाया था सरकर ने तब ही वो IPO 21,000 करोड का था तो इतना पैसा तो होना चीए तो इसी चीज़ के चलते हम कह सकते है थोड़ी सी रहात LSE को मिलते वे दिखने को मिली है यह रड़ा की बात करेंगे आज की दिन होने 2 पसेंट यहापे बागाए ठीक है यहापे डेली बेसिस के उपर ऐसा कोई ज्यादा फोकस करनी की आप ज़रूत नहीं कंपनी में ओर रल अच्छा दम है सिर्फ अभी भी ओफिशली कोई ऐसी खबर देखने को नहीं मिल रहे अगर आप चेक भी करोगे तो अभीदध clarity of it है मतलब fund raise होगा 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 यह इसी खबर के चलते है stock चलता है मतलब rumors के चलते चलता है ठीक है अभी यह rumor सच होगा कि नहीं पता नहीं अभी तक हम लोगों ने देखा है छे बार rumors इससे related आए है और छे के छे time मतलब जो खबरे थी पहले news आई थी वो बाद में rumors में ही तक दिलोगे इसलिए stock अगर आप देखोगे तो लगातार हम लोगों को तेजी कि इनको 500 करोड मिलते वे देखने का आपे मिल चुके है तो अलग अलग जगे पर इनका पैसा या पर अटका हुआ है तो इसी चीज के चलते जब भी इंफलो आता है इंफलो किसको अच्छा नहीं लगेगा कमपनी को पैसा अगर 100-200 करोड अगर ऐसे ही आपर मिल जाते है तो अच्छी बात यहाँ पर देखने का आपे मिल जाते है बट यूजवली यह ट्रेडिंग अक्टिविटी होती है यह कोई इन्वेस्मेंट अक्टिविटी नहीं होती है ठीक है यह वन टाइम हम लों को एसी चीज़े होती विए देखने का आप मिल जाएगी असली बात क किसी स्टॉक में आपे बनेंगी बनेगी बट उसको ट्रेडिंग कहते हैं इन्वेस्मेंट नहीं जाएगी इन्वेस्मेंट मतलब का यहे Individual आप और नया टोप, और नया टोप, और नया टोप, ऐसी कंपनिया आगी बढ़नी चाहिए, तो उसको इंवेस्मेंट बूलते हैं, यह ऐसी गिरावट के चलते हैं, तो कभी तो रिकवरी आती ही रहेगी, चो छोटा मोटा तो पैसा इसमें बन जाएगा, मैं अगेन के रहा, लोगों को समझ में आपे आना चाहिए, आईसे से बैंक 300 का हजार हो गया, समझ रहे, 200-300% रिटन्स बन गए, तो उस हिसाब से आप लोगों ने समझ डाया, भापे safety भी था, अगर हम लोग बैंक की बात करें तो, तो यह भी चीज हम लोगों को समझ में आपे आने चाहिए ठीके, छोटा मोटा पैसे से अगर आप, मतलब profits अगर आप खुश हो, तो definitely वो यहापे बन जाएगा, ठीके, बैंक तो डूबने वाला है ने, RBN तो बचा लिया, बाकी लोगों का भी पैसा यहापे, हम लोगों को देखने को मिल जाता है, बट अगर आपको wealth चाहिए, wealth ए अगर आप बने रही है, अगर आपको लगता है, नहीं ऐसा हो सकता है, तो फिर आप चाहो तो छोड़ सकते हो, वो आपकी मर्जी, तो ठीक है दोस्तों, जितने भी important points ते सारे आप है मैंने cover कर लिए, वीडियो helpful लगा होगा, तो चाहो तो like and share कर सकते हैं, मिलते हैं next video में अपके लिए, बबबाए!